हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बढ़िया से चल रहा होगा। इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे डिग्रे degradation of soil and conservation method measures. जैसे सॉइल जो है का डिग्रेडेशन कैसे होता है, कैसे वो जो है ख़राब होता है और कैसे हम उसको कंजर्व कर सकते हैं। ये class 8 का ज्योग्राफी का सेकंड चैप्टर है। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि वीडियो आप लोगों को टाइमली मिलेगा और आप लोग अपनी पढ़ाई टाइमली कर पाएंगे। और जो भी हम चैप्टर कवर करते हैं उसका जो है एक्सरसाइज का आंसर हमारा साइट है W W W dot full expand F U double L F U है F U double L E X P A N D dot com. इस पे हम अपलोड कर देते हैं। वहाँ से जा कर के आप जो है टाइमली उसको लिख सकते हैं और अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करने से फ़ायदा ये रहेगा कि टाइमली आप लोगों को वीडियो मिलेगा और आप लोग जो है मैसेज के माध्यम से जुड़ भी सकते हैं। अगर कोई दिक्कत होता है किसी भी चैप्टर में या कोई किसी टॉपिक पे जो है अर्जेंट जो है आप लोगों को कुछ वीडियो चाहिए, ट्यूटोरियल क्लासेस चाहिए, तो जो है उसमें मेरे को हेल्प मिलेगा और आप लोगों को भी, आप लोगों के लिए भी ठीक रहेगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं सॉइल डिग्रेडेशन कैसे होता है। तो soil erosion and depletion are major threats to soil. तो सॉइल इरोजन में क्या होता है? Soil erosion is the displacement of the upper layer of soil. जैसे कि हमने देखा था कि ये जो है डिफरेंट लेयर्स होते हैं, तो सॉइल इरोजन में जो है ये जो अपर लेयर है वो जो है इरोड हो जाता है, ठीक है, वो जो है डिस-, डिस्प्लेस हो जाता है और इसी में जो है न्यूट्रिएंट ज़्यादा होते हैं जो कि क्रॉप्स के लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं। तो ये जो है सॉइल इरोजन है। एंड डिप्लीशन क्या होता है? Depletion occurs when components which contribute to fertility of soil removed and not replaced. ठीक है, जो सॉइल की फर्टिलिटी है, जैसे कि ऊपर वाले लेयर में ही ज़्यादा जो है सॉइल की फर्टिलिटी होता है, अगर वो जो है रिमूव्ड हो जाते हैं और उसको रिप्लेस हम नहीं कर पाते हैं या जो है मिट्टी रिप्लेस नहीं हो पाती है fertile, and the condition which support soil fertility are not maintained, और उसको हम मेंटेन ना करें तो वो जो है उसको हम सॉइल डिप्लीशन बोलते हैं। और ये जो है दो मेजर जो है थ्रेट हैं जो है सॉइल डिग्रेडेशन के। Factors which lead to soil degradation are deforestation. और भी जो फैक्टर्स हैं वो तो जो हमने अभी डिस्कस किया वो दो मेन फैक्टर्स हैं। और भी जो फैक्टर्स हैं डिफॉरेस्टेशन है, मतलब कि हम धीरे-धीरे जो है जंगल को काट रहे हैं, ओवर ग्रेजिंग, जो पेड़ जो जो है घास वगैरह ज़्यादा है तो उसको हम ज़्यादा ग्रेजिंग करा देते हैं, मतलब कि उसको जो है काट देते हैं या पशुओं को चरा देते हैं, ठीक है।
Over use of chemical fertilizers, आजकल जो है क्रॉप्स को ज़्यादा करने के लिए, पैदावार को ज़्यादा करने के लिए जो है ओवर यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स हो रहा है। एक लिमिट मात्रा में अगर हम फर्टिलाइजर्स को यूज़ करते हैं तो इट्स ओके, बट अगर over use of chemical fertilizer करेंगे तो वो सॉइल के लिए नुकसानदायक होता है। और पेस्टिसाइड्स भी हम बहुत यूज़ करते हैं। रेन वाश, जैसे हैवी बारिश हो गया तो उससे भी जो है ऊपर की जो लेयर जो है जो है निकल जाती है। लैंडस्लाइड में भी क्या होता है, जैसा कि हमने देखा था कि उसमें एक जो है लेयर जो होती है जो ज़मीन की, वो जो है खिसक जाती है। और फ्लड्स भी जो है पानी की जो है तेज़ रफ्तार की वजह से वो सॉइल इरोड कर देती है, जो ऊपर का लेयर है उसको हटा देती है। तो ये जो है these are the factors are, uh, soil degradation, ये जो है सॉइल डिग्रेडेशन के फैक्टर हैं। अब हम ये देखेंगे कि इसको हम कैसे जो है बचा सकते हैं। कुछ तो अगर कहीं कुछ प्रॉब्लम्स है तो उसके कुछ मेजरमेंट भी होते हैं, उसके कुछ मेजर्स भी होते हैं जो कि उसको हम बचा सकते हैं। तो पहला इसमें है मल्चिंग। तो मल्चिंग में क्या है कि the bare ground between plant is covered with a layer of organic matter like straw, it helps to retain soil moisturising. जैसे एग्जांपल्स के लिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये मान लीजिए सॉइल है और हमें, हमारे पास दो प्लांट है ये, ठीक है। तो इसके बीच में <clears throat> जो, जो है ज़मीन है that will be covered by the सूखी घास वगैरह <clears throat> जो भी है उससे जो है आप इसको कवर कर दीजिए, ठीक है। अगर आप इसको कवर कर देंगे तो व्हाट विल हैपन, इसका बेनिफिट क्या होगा, it help to retain soil moisture. ये जो सॉइल की जो मॉइस्चर है इसमें, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट होता है, ये जो है इवापोरेट नहीं होगा इसकी वजह से, ठीक है। सूर्य की रोशनी पड़ेगी तो उससे जो है ये एब्जॉर्ब कर लेगा और इसकी जो है मॉइस्चर जो है रिटेन रहेगी, तो ये ज़मीन की क्वालिटी के लिए अच्छा होगा। और दूसरी फ़ायदा क्या होगा, reduce weeds by blocking sunlight from reaching the soil. और दूसरा क्या है कि सनलाइट पहुंचेगा नहीं, ठीक है, तो जो है अननेसेसरी जो वीड्स होते हैं, जो अननेसेसरी प्लांट्स जो है इसके बीच में जो है ग्रो कर जाते हैं, वो भी जो है नहीं होंगे, ठीक है। तो मल्चिंग हमने एक प्रोसेस देख लिया कि जो है the bare ground between plant is covered with a layer of organic matter like straw. घास फूस जो है, जो सूखी घास वगैरह होती है उससे जो है कवर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो है हमारा मल्चिंग का प्रोसेस हमने देख लिया। सेकंड है कंटूर बैरियर। अब हम देखेंगे इसमें कंटूर बैरियर्स में क्या करते हैं। इसमें stones, grass, soil are used to build barrier along contours. Trenches are made in front of the barrier to collect water. तो मेन इसका मोटिव यही है कि जब भी बारिश वगैरह होता है तो जो है ऊपर का लेयर जो है इरोड होकर के जो है पूरा जो है वो ख़त्म ना हो। तो इसके लिए हम करते क्या हैं, जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पे हम देखते हैं, ये आपका <clears throat> ये आपका जो है लैंड है, ठीक है, और ये ऐसे इधर लो लाइंग एरिया जो है स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, लिटिल बिट। तो ये हम देख रहे हैं यहाँ से ये लो लाइन एरिया है, और ये जो है आपका क्रॉप्स आपने यहाँ पे इस लैंड में जो है उगाया है, ठीक है। ये मान लीजिए ये आपकी मिट्टी है, करेक्ट। तो कंटूर बैरियर में हम क्या करते हैं, देखिए जैसे अगर बारिश होगा, ठीक है, और हैवी बारिश होगा तो आपको टेंडेंसी पता है वाटर का कि ये क्या करता है, जहाँ पे उसको जगह मिलेगा वहाँ तेज़ी से जाएगा। तो अगर आपने यहाँ पे बैरियर नहीं बनाया है तो क्या होगा, ये पानी जो है यहाँ से तेज़ी से जो है ये डाउनवर्ड्स में जाएगा, ठीक है। तो ये ऊपर के लेयर्स जो है, ये जो मिट्टी का आपका ऊपर का जो लेयर्स है वो जो है बारिश के तेज़ बहाव के साथ जो है इधर आ जाएगा, ठीक है। तो अननेसेसरी जो है यहाँ पे आ जाएगा, और ये जो है पोर्शन जो आपका जो है अपर लेयर है, which is very important for the crop, वो जो है निकल जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे जो है हम, अ, कंकड़ वगैरह जो है ऐसे जो है बैरियर बना देंगे, ठीक है। ग्रास भी जैसे सूखी घास वगैरह है उसको जो है हम यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि अगर पानी का बहाव आएगा तो यहाँ पे जो है वो रोकेगा, ठीक है, ही विल स्टॉप. और जो है जैसे कि आप लोग जानते हैं पानी तो रुकेगा नहीं, लेकिन यहाँ पे फिल्टर हो जाएगा, जो मिट्टी होगी यहीं पे रह जाएगी और पानी जो इधर निकल जाएगा। और अगर बहुत ज़्यादा बारिश होता है और ये बहुत ज़्यादा जो है डाउन, डाउनवर्ड्स है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, गड्ढा खोद देंगे, यहाँ पे ट्रेंच जो है यहाँ पे खोद देंगे, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो भी बारिश का पानी आएगा पहले इसमें जो है गिरेगा और उसकी स्पीड को ये कम कर देगा। तो जो है जो भी होगा यहाँ पे उसकी मिट्टी जो है इसी में जो है भर जाएगी और इधर जो है यहाँ से फिल्टर होके जाएगा, इधर जाने का कम चांस रहेगा। तो इसको हम बोलते हैं कंटूर बैरियर, ठीक है। आई थिंक ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब हम देखेंगे <clears throat> रॉक डैम। रॉक डैम क्या है? Rocks are piled up to slow down the flow of water. This process prevent gullies and further soil loss. इसमें यही है, रॉक डैम में भी सेम हम करते हैं कि इसको जो है, अ, वहाँ पे पत्थर के टुकड़े वगैरह जो है रख देते हैं, ताकि उससे जो है पानी का स्पीड जो है कम हो जाता है, ब्रेक डाउन हो जाता है और मिट्टी जो है नहीं जाती है, ठीक है। देखेंगे टेरेस फार्मिंग क्या है। इसमें क्या होता है, broad flat step or terraces are made on the steep slope so that flat surface are available to grow crops. एक एग्जांपल के तौर पे ये वाला मैं डिस्कस कर रहा हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि ये जो है यहाँ पे हमें फार्मिंग करनी है, ठीक है। तो ये जो है फार्मिंग जो है इस पे, इस स्लोप पे, स्टीप स्लोप में हम नहीं कर पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, इसमें हम जो है टेरेस बनाएंगे, जैसे इधर अंदर खोद करके, ठीक है, इस तरह जो है हम काट काट करके जो है टेरेस बनाएंगे, ठीक है। और इस पे हम जो है फार्मिंग करेंगे। इसको हम टेरेस फार्मिंग बोल-, बोलते हैं, क्योंकि इसमें फार्मिंग संभव नहीं है। अगर रेन वगैरह आएगा तो पूरी मिट्टी जो है नीचे जो है चली जाएगी। तो इस तरह से जो है ऐसे काट करके अंदर की तरफ जो है हम फ्लैट कर देंगे और जो है यहाँ पे फार्मिंग होगा इस पे। इसको this is called the terrace farming. इससे क्या होता है कि they reduce surface run off and soil erosion. अगर जो है बारिश होगा तो ये पानी जो है यहाँ पे जो है एकुमुलेट हो जाएगा और कंपेयर टू इस स्लोपी जो है वो उसकी मिट्टी जो है नीचे की तरफ नहीं जाएगी। तो दिस इज कॉल्ड जो है टेरिस, अ, टेरेस फार्मिंग, ठीक है। आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग क्या है? Different crops are grown in alternate row and are sown at different times to protect the soil from rain wash. इसमें हम क्या करते हैं, जैसे कि जब भी हम कोई चीज़ बोते हैं तो एक रो ये हो गया, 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 चार रो हमने ले लिया, ठीक है, चार रो हमने ले लिया है। तो इसमें डिफरेंट क्रॉप्स जो है, इसमें एक क्रॉप जो है हम इसमें सो करेंगे, इसमें दूसरा करेंगे, फिर उसमें ये वाला कर देंगे और इसमें ये कर देंगे। इससे क्या होगा कि पॉसिबल तो नहीं है कि जो है बहुत मल्टीपल क्रॉप्स हो या दो या तीन टाइप का, टू और थ्री टाइप्स के क्रॉप जो है हम इसमें जो है सो करेंगे। तो इससे क्या होगा कि एक क्रॉप जो है अगर जो है हम उसको हार्वेस्ट कर लेते हैं, काट लेते हैं, और दूसरा जो है ये डिफरेंट टाइम पे जो है डिफरेंट टाइम पे इसको सो करना है, ताकि एक हार्वेस्ट होने के बाद जो है दूसरा जो है रिमेन सेम रहे, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो बारिश वगैरह होगा तो इस प्लांट की वजह से जो है वो इरोजन नहीं होगा, जो सॉइल जो है उसकी ऊपरी लेयर जो है वो रन ऑफ नहीं होगी, ठीक है। तो एक ये जो है इंटरक्रॉपिंग का मेथड भी हम अपनाते हैं। अब जो है नेक्स्ट हम देखेंगे कंटूर प्लाविंग। ये कंटूर प्लाविंग क्या है? Ploughing parallel to the contour of a hill slope to form a natural barrier for water to flow down the slope. इसमें जैसा कि हमने देखा था, आपको मैंने एग्जांपल के तौर पे दिखाया था, जैसे ये जो है लैंड है, ठीक है, इधर जो है लो लाई लो लाइन एरिया है और यहाँ पे जो है हमें फार्मिंग करना है, इस लैंड पे जो है हमें फार्मिंग करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कंटूर बनाते हैं, जैसा कि हम ये जो है हम पीछे देख चुके हैं। यहाँ पे हम क्या रखेंगे, स्टोन रखेंगे और जो है जितने भी घास वगैरह है, ठीक है, पत्ती वगैरह जो है, कहने का मतलब क्या है कि इसको हम एक बैरियर बनाएंगे यहाँ पे। तो बैरियर बनाने से क्या होगा कि जो पानी जो है इधर से आएगा ये फिल्टर होकर के केवल पानी जाएगा, जो मिट्टी होगी यहीं पे जो है रुक जाएगी। और हमने देखा था कि और इफ़ेक्टिव करने के लिए यहाँ पे हम ट्रेंच जो है खोद देते हैं, ताकि जो है पानी की स्पीड होगी तो वो जो है ट्रेंच में पहले जाएगा, फिर ट्रेंच से भरने के बाद ही पानी बाहर आएगा, तो जो भी मिट्टी वगैरह होगी वो उधर ही जो है सेटल डाउन हो जाएगा और जो पानी की स्पीड भी जो है कम हो जाएगी। तो हमारा जो सरफेस लेयर है वो जो है रिमेन जो है कांस्टेंट रहेगा, सेम रहेगा। तो इसमें हम क्या करते हैं, कंटूर प्लाविंग जो है parallel ploughing parallel to the contour of a hill slope to form a natural barrier for water to flow down the slope, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि इसके पैरेलल जो है हम प्लाविंग कर देंगे, ठीक है। पैरेलल प्लाविंग करेंगे तो क्या होता है, ये एक बार जब प्लाविंग करते हैं तो यहाँ पे डिप्रेशन हो जाता है, ठीक है। तो पानी जो है इसके अंदर जो है एक्युमुलेट हो जाएगी, हमें बहुत सारे जो है एक ही साथ डिप्रेशन जो है मिल जाएंगे। तो पानी जो है उस गड्ढे में भरते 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 यहाँ तक आएगी, तब तक उसकी स्पीड जो है, पानी की स्पीड जो है कम हो जाएगी और मिट्टी को जो है वो ज़्यादा नहीं बहा के ले जाएगी। तो ये जो है इसको हम कंटूर प्लाविंग बोलते हैं। अब एक है लास्ट जो है शेल्टर बेल्ट। शेल्टर बेल्ट जो है कोस्टल एरियाज वगैरह में जो है शेल्टर बेल्ट जो है हम लगाते हैं, जहाँ पे विंड स्पीड जो है बहुत ज़्यादा होती है। तो ड्राई एरिया में एंड कोस्टल एरिया में आप ये ऑब्जर्व किया होगा आप लोगों ने कि स्पीड जो है, विंड स्पीड जो है बहुत ज़्यादा होती है और विंड स्पीड की वजह से भी जो है बहुत सारे जो है मिट्टी के पार्टिकल्स जो है एक द-, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, मतलब उसका ऊपरी लेयर जो है ख़राब हो जाता है मिट्टी का। तो in the coastal and dry region row of trees are plant, planted to check the wind movement to protect soil cover. तो इसमें करते क्या है कि जो है हम जो है पौधे, ये पेड़ को जो है एक लाइन से लगा देते हैं, ठीक है।
ये आप लोग इसको प्लांट ही समझिएगा क्योंकि ड्राइंग मेन मतलब है मोटिव जो है आपका पूरा होना चाहिए। तो दीज आर द ट्रीज, ये प्लांट जो है हम लगा देते हैं, इसको एक लाइन से हम लगाते हैं। तो इसमें होगा क्या कि जो है हवा आएगी तो जो है हवा जो है उसको रोक देगा, तो रोक देगा तो मिट्टी जो है ज़्यादा उसको जो है वो अपने साथ उड़ा करके नहीं ले जाएगी और इस तरह मिट्टी की जो है फर्टिलिटी जो है रिमेन सेम रहेगा। तो ये जो है कुछ जो है, अ, मेजर्स थे जिसको लेने से जो है, अ, मिट्टी का जो है जो इरोज़न होता है या डिप्लीशन होता है उसको जो है हम रोक सकते हैं। अब जो है हम आप लोगों के एक बुक में एक्टिविटी दिया है कि उसको भी देख लेते हैं इसमें कि कैसे जो है, अ, प्लांट्स जो है पानी को रोकते हैं और जो है प्लांट जो है मिट्टी को रोकने में हेल्प करते हैं। जैसे अभी हमने देखा था कि हम प्लांटेशन करते हैं, जैसे कि, अम, ये अपना सॉइल का जो है ऊपरी परत जो है इरोजन से होने के बचाने के लिए हम जो है क्या करते हैं, प्लांटेशन करते हैं। हमने जो है इससे पहले वाले जो है वीडियो में देख चुके हैं। जिन बच्चों ने वीडियो को नहीं देखा है वो कृपया आप लोग देख लीजिएगा ताकि तभी जो है आप लोगों को समझ में आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है एक हम पॉट रख देते हैं। ये सेम रहेगा और इसमें जो है हमने मिट्टी डाल रखा है। ठीक है, इसमें जो है मिट्टी डाल रखा है और इसमें हमने प्लांट को जो है ग्रो किया है। ठीक है, इसमें जो है आप यहाँ से प्लांट जो है दिखा दीजिए, इससे क्लियर आप लोगों को समझ में आ जाएगा। मैं इतना ही बनाता हूँ। ठीक है, और ठीक है, अब देखिए जैसा कि हमने पढ़ा है कि सॉइल इरोजन जो है रोकने के लिए और उसकी फर्टिलिटी को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, प्लांटेशन करते हैं। तो प्लांट जो है कैसे जो है हेल्पफुल होते हैं जो है मिट्टी के ऊपरी लेयर को बचाने में, ये दो एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। यहाँ पे हमने एक ट्रे लिया है जो कि मिट्टी से भरा हुआ है, इसमें कोई प्लांटेशन नहीं है। दूसरा हमने एक ट्रे लिया है जिसमें कि प्लांट्स भरे हुए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके एक कॉर्नर से इसको थोड़ा सा तिरछा करके एक कॉर्नर से फोर्सफुली जो है हम पानी को जो है गिराएंगे। ठीक है, फोर्सफुली पानी को गिराएंगे और यहाँ पे इसमें जो है पानी जो भी यहाँ से होल कर देंगे और इसमें पानी जो है गिरेगा। तो हम देखेंगे कि इसमें कितना मिट्टी जो है डिपॉजिट होता है। तो जैसे आप लोग इसमें ऑब्जर्व करेंगे कि इतना जो है इस पॉइंट तक जो है मिट्टी जो है डिपॉजिट हुआ और इसमें हमने प्लांटेशन किया है। तो प्लांटेशन करने के बाद सेम जो है उतनी ही क्वांटिटी में उतने ही फोर्स से हम एक कॉर्नर में यहाँ पे पानी गिराएंगे और यहाँ पे हम ऑब्जर्व करेंगे कि इसमें कितना जो है मिट्टी जो आता है। तो ऑब्वियसली जो है यहाँ से यहाँ पे जितना मिट्टी कलेक्शन हुआ है उससे जो है यहाँ पे कम जो है लेस जो है मिट्टी जो है कलेक्ट होगी, क्योंकि यहाँ पे प्लांट्स हैं। प्लांट्स के क्या करते हैं, इसके रूट्स जो हैं मिट्टी को बाइंड कर देते हैं। ठीक है, मिट्टी को बाइंड करके जो है तो यहाँ से जो है वो मिट्टी का डिप्लीशन जो है या इसका इरोजन जो है बहुत कम होता है। तो इससे हमें ये प्रूफ होता है कि हमें जो है प्लांटेशन करना चाहिए। प्लांटेशन करने से सॉइल का इरोजन जो है रुक-, रुकता है। इस तरह से हमारा ये चैप्टर जो है ये आज का ट्यूटोरियल क्लास ख़त्म हो गया है। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस exercise के आंसर जो है हमारा साइट है W W W dot full expand F U double L E X P A N D full expand dot com, इस पे अपलोड किया है। वहाँ से जा कर के आप लोग लिख करके टाइमली प्रिपेयर कर सकते हैं। Okay, thank you.